Uttarakhand की खबरों के मेगा बुलेटिन अपना Uttarakhand में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। Uttarakhand प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां मैदान में उतर गई हैं। विधानसभा चुनाव में पहली बार भीम आर्मी के संस्थापक एडवोकेट चंद्रशेखर भी आजाद समाज पार्टी का गठन कर चुनावी दंगल में उतर गए हैं। Uttarakhand में भी कई विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित कर विधानसभा चुनाव में अपनी उपस्थिति दर्ज कर दी है। मंगलौर विधानसभा सीट पर काजी मोनीश को आजाद समाज पार्टी का प्रत्याशी बनाया गया है। सभी पार्टियां मतदाताओं को रिझाने के लिए भरपूर कोशिशें कर रही हैं। आजाद समाज पार्टी के मुद्दों को जनता के बीच पहुंचाने के लिए अलग ही तरीका अपनाया है। मंगलौर में नुक्कड़ नाटक के जरिए आजाद समाज पार्टी का प्रचार प्रसार कर लोगों को पार्टी की नीतियों से अवगत करा रहे हैं।
पार्टी शोषितों की, वंचितों की आवाज़ उठाने का काम पहले से करती आई है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद साहब ने एक लंबे समय तक इस चीज़ के लिए संघर्ष किया है। उस मैसेज को वैसे सभी लोगों तक वो पहुंच चुका है, लेकिन जिन लोगों तक नहीं पहुंचा है उसको नुक्कड़ नाटक के माध्यम से हम वो मैसेज पहुंचा रहे हैं और लोगों को इस बात से आगाह कर रहे हैं कि अब तक आपके साथ धोखा हुआ है, छला गया है, अन्याय अत्याचार के खिलाफ हम लोग आवाज़ उठाते आए हैं और हम अपनी बात लोगों तक पहुँचाने का काम नुक्कड़ नाटक के ज़रिए से कर रहे हैं, चूँकि आचार संहिता है और हम नुक्कड़ सभा या किसी भी तरह की सभा नहीं कर सकते।
2022 विधानसभा चुनाव में चुनाव आयोग की तरफ से कई नए प्रयोग किए जा रहे हैं, जिसका मकसद प्रत्याशियों के साथ साथ पार्टियों को सुविधा उपलब्ध कराना है। जिला निर्वाचन अधिकारी पौड़ी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने बताया कि इस बार निर्वाचन विभाग की तरफ से प्रत्याशियों के लिए ऑनलाइन नामांकन पत्र भरने की सुविधा उपलब्ध कराई गई है, जिससे वो आसानी से अपना नामांकन ऑनलाइन भर जमा कर सकेंगे, जिसकी रिसीविंग भी उन्हें ऑनलाइन ही प्राप्त हो जाएगी।
एक व्यवस्था का उपयोग किया जा रहा है, जिसमें कि ऑनलाइन पद्धति से भी नामांकन पत्रों को भरने का एक सुविधा प्राप्त हो रहा है। साथ साथ में जो कैंडिडेट्स होंगे या फिर जो उनके प्रत्याशी होंगे पॉलिटिकल पार्टीज़ के, वो लोग किसी भी सभा की जो अनुमतियाँ प्राप्त करते हैं निर्वाचन कार्य के दौरान, उसके लिए भी उनको सुविधा जो प्लेटफॉर्म होता है, पोर्टल है निर्वाचन आयोग का, उसका प्रयोग करने की इस बार अनुमति है। इस बार आपको ऑनलाइन धनराशि जमा करने का भी एक सुविधा जो है निर्वाचन आयोग ने अनुमन्य की है, तो उसका भी लाभ जो है प्रत्याशी ले सकते हैं।
खबर काशीपुर से, जहां बाजपुर के बलराज पासी की तरफ से काशीपुर सीट से बीजेपी में दावेदारी किए जाने से बीजेपी खेमे में खामोशी छाई हुई है। काशीपुर से टिकट के प्रमुख दावेदार के तौर पर सामने आए पूर्व सांसद और बीजेपी नेता बलराज पासी जहां काशीपुर विधानसभा क्षेत्र में अपनी जमीन बनाने की जुगत में जुटे हुए हैं, तो वहीं सूत्र बताते हैं कि बीजेपी खेमा बलराज पासी के काशीपुर आने से नाखुश बना हुआ है। इससे जहां बीजेपी को काशीपुर में हार का सामना करना पड़ सकता है, तो वहीं इसका सीधा फायदा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी से जोड़कर देखा जा रहा है। बीजेपी के कद्दावर नेताओं में शुमार राम मेहरोत्रा का साफ कहना है कि बाहरी प्रत्याशी का काशीपुर विधानसभा से सीट निकाल पाना मुश्किल है, इसलिए बाहरी प्रत्याशी को यहां से चुनाव मैदान में उतारने से बचना चाहिए।
देखिए, वो तो हम लोगों का भी ये है कि जो है वो भारी प्रत्याशी नहीं होना चाहिए, लेकिन अब पार्टी संगठन जो भी तय करेगा वो तो पार्टी के उच्च नेतृत्व पर डिपेंड करता है। लेकिन पार्टी नेतृत्व भी समझता है कि बाहर का प्रत्याशी आके यहाँ पे चुनाव नहीं जीत सकता, तो इसलिए मेरे ख्याल से शायद उस पर वो कोई गेम।
Uttarakhand में विधानसभा के चुनाव नजदीक हैं। ऐसे में News World India की टीम ने हरिद्वार की झबरेड़ा विधानसभा के कुछ गांवों का दौरा किया और 2022 चुनाव को लेकर लोगों की राय जानी है कि किस तरह का माहौल है, किस तरह का विधायक झबरेड़ा की जनता देखना चाहती है। इस दौरान लोगों ने क्या कुछ कहा, इसको आप जरा सुनिए।
नमस्कार, मैं हूं आपके सा-, साथ मोहम्मद अजीम। आप देख रहे हैं News World India. आज News World India की टीम झबरेड़ा विधानसभा के नगला कुबड़ा गांव में पहुंची है, ये जानने के लिए कि चुनावी माहौल यहां पर क्या है। सभी पार्टियां अपने प्रचार में जोर शोर से लगी हुई है। नगला कुबड़ा में किस तरह का माहौल है झबरेड़ा विधानसभा को लेकर बात करते हैं। हमारे साथ यहाँ ग्रामीण मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
जी मोहम्मद उस्मान।
उस्मान जी, माहौल क्या है इस बार 2022 का?
2022 का माहौल जो हम देख रहे हैं अपने गांव में नगला कुबड़ा में, लोग बहुजन समाज पार्टी के पक्ष में दिखाई दे रहे हैं मुझे।
ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए कि 2022 में, 2012 में यहाँ से माननीय हरिदास जी विधायक थे, तो उनके टाइम में लोग बहुत सुकून से अपना जो है ना गांव में किसी तरह के कोई झगड़े फसाद उन्होंने नहीं कराए और उनका कार्यकाल 2012 से।
झगड़े फसाद नहीं कराए। हरिदास जी 2012 में यहाँ से बसपा से हरिदास जी विधायक बने। आज उनके सपुत्र आदित्य ब्रजवाल को बसपा ने प्रत्याशी बनाया है। उस्मान जी का कहना है कि कभी कोई झगड़े फसाद नहीं हुए। और युवा साथी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
अमन कुमार।
अमन जी, किस तरह का माहौल है यहाँ?
बीएसपी का है सब पूरा।
बीएस, बीएसपी का क्यों? यहाँ बीजेपी, बीजेपी के 2017 में विधायक बने देशराज कर्णवाल जी, और कांग्रेस भी जोर शोर से अपना प्रचार कर रही है।
ऐसा है, मेन बात यह है कि उस टाइम पर जो वो जो कैंडिडेट खड़ा था वो कुछ सही सा नहीं है था, तो इसलिए अभी का कैंडिडेट बहुत बहुत अच्छा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आदित्य बर्जवाल ही इस सीट पे उम्मीदवार है और इसी सीट पे जीत के जाएंगे।
आदित्य ब्रजवाल जीत कर जाएंगे। आप क्या नाम है आपका?
रजत कुमार।
रजत जी, किस तरह का माहौल देख रहे हैं झबरेड़ा में?
माहौल तो यहाँ बीएसपी का ही है, क्योंकि एक तो जो प्रत्याशी है पढ़े लिखे है, बहुत अच्छी सोच सूझ बूझ के है और एलएलबी की हुई है, थोड़ी उन्हें नॉलेज भी अच्छी है इसमें क्षेत्र में।
एलएलबी की हुई है, पढ़े लिखे हैं, युवा हैं, कुछ लोगों का कहना ये है। क्या नाम है आपका?
उदय सिंह।
उदय जी, ये लोग कह रहे हैं कि आदित्य ब्रजवाल के पक्ष में माहौल है, पढ़े लिखे हैं, आपका क्या कहना है?
ये लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। अब की बार आदित्य ब्रजवाल जी के पक्ष में माहौल है और वो गरीब आदमियों की हेल्प भी करते हैं। उनके पिताजी ने भी बहुत गरीब आदमियों की हेल्प की है और इस बार बीएसपी से उनको टिकट हुआ हुआ है। उनके बेटे को हरिदास जी के, बहुत अच्छा लड़का है, हर रुख हर छोटे बड़े आदमी का सम्मान करता है।
छोटे बड़े आदमियों का सम्मान करते हैं आदित्य ब्रजवाल, युवा हैं, उनके पिताश्री जो हरिदास जी हैं विधायक रहे हैं, वो भी लोगों का सम्मान करते थे, इनका कहना ये है। क्या नाम है आपका?
हाफिज शब्बीर।
शब्बीर जी, किस तरह का माहौल देख रहे हैं विधानसभा झबरेड़ा में?
विधानसभा सभा झबरेड़े में हम बसपा का जीतने का उम्मीद कर रहे हैं। क्यों कि उनके पिताजी ने पहले विधायक रह चुके हैं और अब उनके लड़के हैं जिन्हें जिनके पिताजी ने कानून देख लिए तो उनके लड़के भी कानून सही कर सकते हैं।
कानून से ही कर सकते हैं, युवा चेहरे हैं, उनके पिताजी भी यहाँ रहे हैं। कुछ लोग यहाँ काफ़ी संख्या में मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
अंकुर कुमार।
अंकुर जी, क्या कहेंगे आदित्य ब्रजवाल, सबकी का कहना यह है कि युवा चेहरा है, आपका क्या कहना है?
आदित्य ब्रजवाल जी जो है फ़िलहाल युवा हैं और कि उन्हें नॉलेज है, कानून के नियम भी जानते हैं अच्छे और पहले से भी उनका रिकॉर्ड अच्छा है यहाँ पे, क्योंकि दो बार उनके
पहले से पहले से रिकॉर्ड क्या है उनका?
उनके जो पापा है वो हरिदास जी दो विधायक रह चुके हैं यहाँ पे और जनता जानती भी है और उन्होंने देख भी रखा है हमने कि कैसे।
जनता जानती है उन्हें और जाने पहचाने चेहरे हैं। आपका क्या कहना है?
मोहम्मद फरहाद जी बहुत अच्छे।
क्या कहना है आपका?
हमारा कहना है ये अच्छे है और सबके दुख सुख में काम भी आते हैं। बस इतना ही है।
कुछ हमारे साथ लड़कियां भी मौजूद हैं। आपका वोट है इस बार? अभी वोट नहीं हुआ किसी, आपका आपका वोट है? पहली बार वोट बनाए हैं? आपका वोट बनाए, पहली बार वोट करेंगे, कैसा लग महसूस करेंगे पहली बार वोट डाल के?
जी। <laughs> बहुत अच्छा, एक्साइट।
कैसा प्रत्याशी देखना चाहते हैं यहाँ?
अच्छा, जो जैसे हाँ वैसे ही।
अभी कुछ खुलकर नहीं बोल रही, अभी पहली बार इनका वोट बना है। अभी हम नगला कुबड़ा में थे, देखना एक साथी हमारे साथ और आए हैं। माहौल है झबरेड़ा विधानसभा में,
माहौल तो माहौल तो खराब है ही है कोई ऐसा विधायक बनता ही नहीं जो गरीबों को देखे यहाँ पे आके क्षेत्र में। विधायक
ये बैठे हुए हैं, इनका कहना है कि बसपा देखती है सबको,
नहीं बसपा देखती है वो नहीं मैं कह रहा हूँ विधायक ऐसा बनाओ जो काम भी करे गरीबों के लिए। बसपा का बने या कांग्रेस का बने ये ना आना चाहिए भाजपा वाला बस।
भाजपा से नाराज है।
भाजपा कुछ करती ही नहीं।
भाजपा से नाराज है या विधायक से नाराज है?
भाजपा ही बेकार है विधायक तो है ही है जैसा है वो तो गांव में बढ़ता भी नहीं कहीं आगे।
विधायक नहीं घुसते आगे यहाँ पे देशराज कर्णवाल जी। तो ये थे हमारे साथ नगला कुबड़ा गांव के कुछ लोग, जिनका साफ तौर से कहना है कि यहाँ बसपा का, इस गांव में बसपा का के प्रति माहौल बना हुआ है। आदित्य ब्रजवाल एक युवा चेहरा है, इसलिए उनको लोग पसंद भी कर रहे हैं। आगे दूसरे गांव में जाकर देखेंगे क्षेत्र में कि क्या माहौल है। अभी News World India की टीम जो है लाठर देवा शेख गांव में आई है, जो झबरेड़ा विधानसभा में पड़ता है। लोग यहाँ चाय की चुस्की ले रहे हैं, इनसे बात करते हैं कि माहौल किस तरह का है। क्या नाम है आपका?
तहसीन।
2022 चुनाव चल रहा है, किसके पक्ष में माहौल है?
बस जी कांग्रेस है यहाँ तो कांग्रेस ही सब।
कांग्रेस के। यहाँ से विधायक है देशराज कर्णवाल जी, उनका क्या है?
कुछ नहीं होया ये करे ही नहीं उन्होंने कुछ।
कुछ नहीं किया। देशराज कर्णवाल जो विधायक है यहाँ पर बीजेपी के, उन्होंने कुछ नहीं किया। एक हमारे साथ युवा साथी हैं, क्या माहौल किसका है?
कांग्रेस का है तो एक तरफा कांग्रेस एक तरफा।
पक्का कांग्रेस।
पाँच साल से यहाँ पे बीजेपी के जो विधायक जी हैं देशराज जी, पाँच साल में अब आगे उन्होंने तीन चार सड़कों का जो है वो किया है, लेकिन अब पाँच साल से यहाँ नहीं है।
पाँच साल से नहीं, कांग्रेस के पक्ष में माहौल है।
कांग्रेस के पक्ष में पूरा।
आपका क्या कहना है?
पूरा ही कांग्रेस के पक्ष में माहौल है।
ये लोग सभी कांग्रेस के पक्ष में बोल रहे हैं यहाँ पे। आपका क्या कहना है?
कांग्रेस के इसमें ही जी हम।
आपका कांग्रेस के पक्ष में माहौल है।
कांग्रेस जी।
एक युवा साथी बैठे हुए हैं, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद तैयब।
ये भाई किसके पक्ष में माहौल है यहाँ पे?
जी फिलहाल तो कांग्रेस ही है।
बसपा के लोग बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि पक्ष बसपा के माहौल में है और यहाँ फाइट जो है बसपा और कांग्रेस की दिखा रहे हैं।
जी जी। जी बसपा तो बस दिखावा कर रही है और कुछ नहीं है।
तो यहाँ चाय की चुस्की पर लोगों की मिली जुली प्रतिक्रिया मिल रही है। एक युवा साथी और आए हैं, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद शाहबाज।
शाहबाज भाई, माहौल किसके पक्ष में है इस बार?
कांग्रेस के।
कांग्रेस के पक्ष में माहौल है यहाँ। आपका क्या नाम है?
सुधीर।
सुधीर जी, माहौल झबरेड़ा विधानसभा में किसके पक्ष में है?
मैं तो जी भीम आर्मी के।
भीम आर्मी। कौन है कैंडिडेट?
जितेंद्र जितेंद्र प्रमुख।
जितेंद्र प्रमुख जी पहले शख्स मिले हैं जो भीम आर्मी का भी जिक्र किया है उन्होंने। एक युवा साथी और मौजूद है, क्या नाम है?
नदीम अहमद।
नदीम भाई, माहौल किसके पक्ष में है इस बार?
माहौल तो देखो, यहाँ से 21 साल हो गए Uttarakhand को बने हुए, पर Uttarakhand का शोषण ही हुआ, बाकी कुछ नहीं हुआ। विधानसभा झबरेड़ा का आप हाथ देख लो, तमाम विधानसभा में गड्ढे गड्ढे हो, ना तो किसी ने विकास किया और ना कोई करेगा। हमें पूरा भरोसा है इस चीज़ का।
तो किस पे किस पे विश्वास जताएगी इस बार जनता?
अब की बार तो झाड़ू चलेगी और जो कीचड़ है ना, जहाँ कमल खिलता है, और जिस और
आम आदमी पार्टी झाड़ू चलेगी, इनका कहना है कि झाड़ू इस बार विधानसभा झबरेड़ा में झाड़ू चलेगी।
कीचड़ साफ करेंगे, कमल को खिलने नहीं देंगे। और कांग्रेस ने जो है ना, कांग्रेस ने सिर्फ मुसलमान को यूज़ किया, मुसलमान का कोई भला नहीं किया आज तक।
कांग्रेस ने कोई मुसलमान का भला नहीं किया, इस बार झबरेड़ा में झाड़ू चलेगी और कमल को कीचड़ में खिलने नहीं देंगे, इन लोगों का ये कहना है। आगे और कहीं चर्चा करेंगे। आप देख रहे हैं कि सर्दी कितनी है, लेकिन राजनीतिक पारा चढ़ा हुआ है। News World India की टीम झबरेड़ा विधानसभा में घूम रही है और माहौल जानने की कोशिश कर रही है कि किसके पक्ष में माहौल है। कुछ युवा साथी हमारे साथ यहाँ मौजूद है। क्या नाम है आपका? अनुज जी, चुनाव का आगाज हो चुका है, किस तरह का माहौल है झबरेड़ा विधानसभा में? भीम आर्मी। कौन है इसके प्रत्याशी? जितेंद्र भाई के पक्ष में माहौल है। और युवा साथी मौजूद है। क्या नाम है आपका? फिरोज भाई, किसके पक्ष में है माहौल यहाँ? आप कुछ कहना नहीं चाहते, क्या कहेंगे आप?
एएसपी का माहौल है जी, आज़ाद समाज पार्टी का।
आज़ाद समाज पार्टी। आपके यहाँ से 2017 में बीजेपी के विधायक बने, उनके बारे में क्या है कहना?
उनके बारे में उन्होंने कुछ नहीं किया।
कुछ नहीं किया। आप क्या कहेंगे, किसका माहौल है? एएसपी। तो यहाँ पर मिली जुली प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। लगभग विधानसभा का हमने दौरा किया, तीन चार गांव का दौरा किया, वहाँ पर माहौल जो है कोई एएसपी कह रहा है, कोई बीएसपी, लेकिन बीएसपी के जो प्रत्याशी हैं आदित्य ब्रजवाल, उनके पक्ष में ज़्यादा लोग मिले हमें देखने के लिए। अभी माहौल एएसपी बीजे बीएसपी के पक्ष में है। आने वाले कुछ दिनों बाद क्लियर पता चलेगा कि झबरेड़ा की जनता किसे स्वीकार करती है और किसको अपना विधायक बनाकर विधानसभा भेजती है। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Jhabrera.
तो वहीं लालकुआं नगर स्थित हाट बाजार में डॉक्टर लव पांडे की अगुवाई से हाट बाजार में पुलिस के सहयोग से स्वास्थ्य विभाग की टीम ने सब्जी विक्रेताओं और स्थानीय लोगों की कोविड टेस्टिंग की। इस दौरान 50 लोगों का रैपिड टेस्ट किया गया। बता दें कि कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए जिला प्रशासन ने स्वास्थ्य विभाग को कोविड सैंपलिंग बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। ऐसे में विभाग ने क्षेत्र में टेस्टिंग तेज कर दी है।
जैसा कि आप लोग जान ही रहे हैं कि तीसरी लहर में अब कोविड केसेस जो बढ़ने ऑल ओवर जो इंडिया शुरू हो गए हैं और लालकुआं में भी अब जो है पिछली जो सैम्पलिंग की उसमें केसेस काफ़ी निकल रहे हैं। उसके मद्देनज़र आज हमने हाट बाज़ार में यहाँ प्लानिंग की थी सैम्पलिंग की। यहाँ R T P C R sample अभी लिए जा रहे हैं, कुछ रैपिड भी लिए जाएंगे। और इसके लिए आज हम हाट बाज़ार पहुँचे क्योंकि यहाँ से बाज़ार में जगह जगह से लोग आते हैं और जो वेंडर्स हैं वो भी बाहरी क्षेत्रों से आते हैं।
और जो यहाँ के लोकल जो खरीदारी करने वाले आते हैं उनके भी हम लोग यहाँ पर सैंपल लेंगे आज।
कितने चेकिंग हुई?
अभी तक हमारी चालीस के ऊपर सैंपल चली गई है और सब लोगों को कवर करेंगे हम जो जो यहाँ पर आए हुए हैं।
ये तीसरी लहर के जो कोरोना के मामले आ रहे हैं, किस तरीके से बॉडी में उसमें चीज़ें निकल के आ रही हैं?
अब जो लहर आ रही है इसमें सामान्य लक्षण तो खांसी बुखार जुकाम तो है, लेकिन इसके अलावा एसिम्टोमेटिक भी लोग काफ़ी जो है पकड़ में आ रहे हैं। जैसे हम रैंडम सैंपलिंग करते हैं तो उसमें ऐसे लोग भी हैं जिनका कोई लक्षण नहीं है, जिसको हम एसिम्टोमेटिक कहते हैं। तो उन लोगों को भी पकड़ना हमारा ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे लोग जो है आप खुद के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन इन्फेक्शन को जो है उसको कैरियर बन सकते हैं। तो ऐसे लोगों की हम रोकथाम के लिए, क्योंकि ये बाहर से आ रहे हैं और हमारे ज़िले से नहीं है, बहेड़ी और बाहर के ज़िलों से आ रहे हैं, बाजपुर वगैरह से भी आते हैं।
खबर हरिद्वार से है, बड़ी खबर है। हरिद्वार के बड़े संत जगत गुरु शंकराचार्य स्वामी राजराजेश्वर आश्रम को चिट्ठी के जरिए धमकी भरा पत्र मिला है। पत्र को हिंदी में लिखा गया है। धमकी कविता के रूप में लिखी गई। बता दें कि पत्र में अंत में तालिबान लिखा हुआ है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। इससे पहले भी 2008 में जगत गुरु शंकराचार्य राजराजेश्वर आश्रम महाराज को धमकी भरा पत्र मिल चुका है।
ऐसा है कि ये पहले भी मुझे पत्र जो है मिला था और ये तालिबान का की ओर से उन्होंने पत्र दिया है। और मुस्लिम आतंकवाद से सारा विश्व परेशान है और मैं चूँकि प्रारंभ से हिंदुत्व के विषय को लेकर देश भर में बोलता रहा हूँ, तो इसलिए उनके संज्ञान में ये आया होगा कि इस तरह के व्यक्ति को रास्ते से अलग करने के लिए उसे धमकाया जाए, डर जाए, बंद कर दे। लेकिन पहले भी पत्र के बाद मैंने अपने जो सिद्धांत और दर्शन है, हिंदुत्व है, उस पर मैंने अपनी बेबाक टिप्पणी पहले भी रखी थी।
अभी एक आश्रम में एक पत्र के प्राप्त होने की सूचना मिली है, जिसमें कि कुछ धमकी भरा एक संदेश दिया गया है। इस पत्र की जांच कराई जा रही है और ये देखा जा रहा है कि ये कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। बाकी जिस प्रकार कार्रवाई सामने आएगी उसी प्रकार की।
दर्शकों, हरिद्वार में भगवानपुर विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जिस पर पिछले 15 सालों से राकेश परिवार का दबदबा है। 2007 में स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश बीएसपी से विधायक बने। 2012 में दोबारा स्वर्गीय सुरेंद्र राकेश बीएसपी से विधायक बने। 2015 में उनके देहांत के बाद उनकी पत्नी ममता राकेश कांग्रेस से चुनाव लड़ी और उपचुनाव में जीत गई। 2017 में राकेश परिवार में दरार पड़ गई। सुरेंद्र राकेश के छोटे भाई सुबोध राकेश बीजेपी में शामिल हुए और वो बीजेपी से 2017 में चुनाव लड़े। लेकिन सुरेंद्र राकेश की पत्नी ममता राकेश ने 2017 में सुबोध राकेश को हरा दिया। आज फिर 2022 में राकेश परिवार आमने सामने है। सुबोध राकेश ने बीएसपी का दामन थामा है और हाथी की सवारी की है। वहीं ममता राकेश इस बार कांग्रेस से अपनी किस्मत आजमा रही है।
इन मुद्दों को लेकर News World India की टीम ने भगवानपुर का चुनावी माहौल समझने की कोशिश की। इस दौरान क्या कुछ कहा भगवानपुर की जनता ने, इसको आप जरा सुनिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अजीम। Uttarakhand में राजनीतिक पारा चढ़ा हुआ है, हालांकि सर्दी बहुत है लेकिन राजनीतिक पारा बहुत ज़्यादा चढ़ा हुआ है। आज हम भगवानपुर विधानसभा में आए हैं, यहाँ जानेंगे कि माहौल क्या है। भगवानपुर विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जहाँ पर कई योजनाओं से राकेश परिवार का दबदबा है। 2017 में राकेश परिवार के ही दो सदस्य ममता राकेश और सुबोध राकेश बीजेपी और कांग्रेस से आमने सामने हुए, लेकिन ममता राकेश को विजय मिली, सुबोध राकेश को हार का सामना करना पड़ा। 2022 में सुबोध राकेश ने पार्टी बदल दी है और वो बसपा से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। उनके प्रति क्या माहौल है जनता में, सुबोध राकेश या ममता राकेश, इस बार जनता किसे यहाँ से जिताएगी, बात करेंगे। अभी हम सिरचली गांव में हैं, यहाँ के हमारे साथ हैं प्रधान जी, क्या कहेंगे, किस तरह का माहौल है यहाँ पर?
देखिए, माहौल तो पिछले विधानसभा में यहाँ पे कुछ और था, विधायक ममता राकेश को लोगों ने सपोर्ट करा, वोट दिए, लेकिन इस बार पूरा का पूरा मामला यहाँ पे भगवानपुर विधानसभा में बदल चुका है। इस बार लोग यहाँ परिवर्तन करने की तैयारी में लग रहे हैं, तो एक तरफा यहाँ से तो पूरा का पूरा मामला सुबोध राकेश जी का बन रहा है। विधायक
मुद्दे मुद्दे क्या हैं लोगों के मुद्दे इस बार?
मुद्दे ज़्यादातर तो विकास के ही मुद्दे हैं। विकास किसी गांव में जाके देख लो आप, नहीं हुआ, ज़्यादातर गांव ऐसे ही है। और रही बात, बसपा से आए हैं अब सुबोध राकेश जी, बसपा या कोई अन्य पार्टी उससे तो हमें कोई मतलब है, मतलब सुबोध राकेश जी से है, हम साथ उनके हैं। और वो विका जी जी।
सुबोध राकेश के साथ है। क्या कहना चाहेंगे, किसके पक्ष में माहौल है, क्यों?
सुबोध राकेश सुबोध राकेश। बस एज ए सुबोध
यहाँ से सात साल से विधायक हैं ममता राकेश जी, उन्होंने काफ़ी विकास कार्य कराए हैं, उनको
का चंद लोगों के यहाँ आना जाना है, उसके अलावा किसी और से मिलना पसंद नहीं करती, इसलिए लोग बाग चाह रहे हैं कि किसी और को आजमाया जाए।
तो किस किसके पक्ष में माहौल है इस बार?
सुबोध राकेश।
सुबोध राकेश। इनका कहना है कि सुबोध राकेश के पक्ष में माहौल है। कुछ लोग और मौजूद है। क्या नाम है भाई जी आपका?
मोहम्मद शमशाद।
शमशाद जी, माहौल क्या है इस बार,
माहौल सुबोध राकेश, सिर्फ और सिर्फ सुबोध।
मुद्दे क्या है?
मुद्दे ये कि काम के
क्या आपकी विधायक ने काम नहीं किया?
काम ममता नहीं, किसी का कोई काम नहीं किया। और ये ममता सुबोध राकेश विधायक ना हो तो भी काम किया है लोगों के।
विधायक ममता राकेश जो हैं, सुबोध राकेश ने काम किया है। क्या नाम है आपका, बताइए, आप बताइए माहौल क्या है?
माहौल सुबोध राकेश जी का है।
क्यों?
कि ममता राकेश जी ने काम विकास यहाँ हमारे गाँव में कम किया, इसलिए।
ममता राकेश ने विकास नहीं किया सिरचंदी गांव में। आपका क्या नाम है?
लोकेश। लोकेश जी। ममता
लोकेश जी, किसने किस किस, किस किसको सपोर्ट करेंगे?
सुबोध को करेंगे।
सुबोध जी, सुबोध जी ज़्यादातर कहना सुबोध। आप
जी सबोध सुबोध को करेंगे जी।
क्यों, क्या सुबोध को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं?
जी सुबोध को इसलिए कर रहे हैं कि वो बगैर विधायक रहे तो वो भी उसके पास गए, उसने वो काम किया, और विधायक रहे तो उसने ममता राकेश ने वो काम नहीं किया।
सुबोध राकेश ने विधायक रहते हुए भी, विधायक विधायक ना रहते हुए भी लोगों के काम कराए। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रजनीश कुमार है।
इस बार किसका माहौल देख रहे हैं यहाँ?
माहौल मैं देख रहा हूँ पंजे का।
पंजे का। ये शख्स मिले हैं, कह रहे हैं पंजे का। क्यों?
ममता राकेश।
ममता राकेश को क्यों सपोर्ट करेंगे?
इसलिए क्योंकि Uttarakhand के अंदर सात साल या पाँच साल में कहीं किसी का मरना हो जीना हो, ममता राकेश एकदम तुरंत पहुंचती है।
सुबोध राकेश जी नहीं जाते?
जाते हैं, वो भी जाते हैं, लेकिन ममता राकेश ज़्यादा ध्यान रखती है।
ममता राकेश सभी के दुख सुख में जाती है, इनका साफ तौर से कहना है। आपका क्या नाम है?
रामदयाल है जी।
रामदयाल जी, किसे सपोर्ट करेंगे इस बार?
सुबोध रा, सुबोध राकेश को।
सुबोध राकेश को आपका क्या नाम है भाई?
जी।
मेरा नाम है जी उस्मान।
उस्मान जी, माहौल किसके पक्ष में है भगवानपुर का इस बार?
वो तो सुबोध राकेश के में जी, लेकिन मेरे प्रधान जी जहाँ कहेंगे मैं वहाँ वोट दूंगा जी।
प्रधान
हाँ, प्रधान जी का ना कुएं में गिर जा तो कुएं में गिर जाऊंगा जी मैं।
अच्छा, तो आप प्रधान जी के सपोर्टर हैं, ठीक है। आपका क्या नाम भाई?
मेरा नाम आसिफ है जी।
किसका माहौल है इस बार भगवानपुर में?
सुबोध राकेश।
तो आप देख सकते हैं कि मिली जुली प्रकृति आ रही है। एक शख्स हमें यहाँ पर मिले हैं जो ममता राकेश के सपोर्टर हैं, इनसे दोबारा बात करते हैं। ममता राकेश को क्या पसंद आया काम आपको?
सर, मुझे ममता राकेश का एक पसंद आया कि उनका उठना और बैठना और गांव में आना और जाना उनका बहुत अच्छा लगा मुझे। गरीब पार्टी में अच्छा लगता है मुझे।
वैसे अगर गांव में जी मोहम्मद मुजम्मिल है।
आपका क्या नाम है? हाँ, मुजम्मिल भाई, किसे माहौल किसके पक्ष में देख रहे हैं इस बार?
जी, जो विकास कराएगा, जिसने बगैर विधायक रहते हुए भी काम कराया हमारा, सुबोध राकेश। अगर आप फिलहाल गांव में जाओगे अंदर तो पानी और कीचड़ के अलावा कुछ नहीं मिलने का, सड़कों में खड्डे मिलेंगे, विकास बिल्कुल नहीं मिलने का। सात साल हो गए जी यही ज़िंदगी जी रहे।
सात साल से विकास नहीं हुआ। इन लोगों का यह कहना है कि ममता राकेश विधायक जो हैं सात साल से विधायक हैं वो, लेकिन सिरचंदी में कोई विकास नहीं हुआ। आगे दूसरे गांव में देखेंगे कि माहौल क्या है।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।